Hello everyone, this is Shanila and I welcome to my YouTube channel Study Edushino. आज हम लोग बात करेंगे वन लाइनर क्वेश्चंस की बात करेंगे, यानी कि टीजीटी pgtart के वन लाइनर क्वेश्चंस की बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर 100 क्वेश्चन की मैंने सीरीज स्टार्ट की है, ठीक है, जिसमें आज हम लोग करेंगे फर्स्ट पार्ट करेंगे, ठीक है। पहला पार्ट यहाँ पर हम लोग करेंगे जिसमें आपको 16 क्वेश्चंस मिलेंगे और इन 16 क्वेश्चन के लगभग आपके 32 क्वेश्चन यहाँ पर निकल के आएंगे। और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये मैंने अपने नोट से निकाल करके यहाँ पर नोट डाउन किए हैं, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चन हैं आपके सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और सारे ही क्वेश्चन यहाँ पर आज मैंने स्थापत्य कला से रिलेटेड लिए हैं, स्थापत्य कला से रिलेटेड लिए, यानी कि इसमें आपको मंदिर और आपको मूर्ति वगैरह की चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो, हाँ यहाँ पर आपको ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, यानी कि बिना ऑप्शन के मैंने यहाँ पर क्वेश्चंस रखे हैं। एग्जाम में आपके ऑप्शंस दिए जाएंगे, लेकिन यहाँ पर मैंने वन लाइनर बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पर, अ, नोट डाउन किए हैं, इस तरीके से आपको देना है। इसलिए आप लोग वीडियो को पॉज कर करके आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, जिससे पता चल जाएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं, तो इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, सर्वाधिक नटराज की कांस्य से निर्मित मूर्तियाँ किस काल में बनी? आप लोग पॉज करके अपने आंसर्स देते रहिएगा, ठीक है, क्योंकि लिखने में आपको टाइम लगेगा और मैं जल्दी जल्दी बताऊंगी, इसलिए क्योंकि आपका वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक है, मतलब टाइम वेस्ट क्या करना, ठीक है। चलिए, सर्वाधिक नटराज की कांस्य से निर्मित मूर्ति किस काल में? नटराज की मूर्ति मतलब कि, आ, जो क्या कहते हैं भगवान जो शिव है, जो तांडव नृत्य के रूप में जिन दर्शाया जाता है, यानी कि चार हाथ के उससे दर्शाया जाता है, कहा जाता है सबसे अच्छी पोजीशन ये होती है, तो उसकी यहाँ पर बात करें, ठीक है। तो सर्वाधिक नटराज की कांस्य से निर्मित मूर्तियाँ किस काल में बनी है, यहाँ पर पूछा है किस काल में बनी है, तो आपको याद रखना है चोल काल में, ठीक है। किस काल में हो जाएंगे? चोल काल में बनी है। अगर आपसे शताब्दी पूछी जाए तो आपको 12वीं शताब्दी याद रखना है। क्या कौन सी हो जाएगी? 12वीं शताब्दी आपको याद रखना है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, तो इसका पीडीएफ मैं Telegram channel पे, अ, अपलोड कर दूंगी, तो वहां से आप डा-, वहां से आप डाउनलोड कर लेना फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो आपको पता है Telegram channel का भी नाम क्या है, Study Edushino के ही नाम से है। बहुत से बच्चे न्यू होंगे तो उनको नहीं पता होगा कि आपको जो है Telegram channel पे नोट्स वगैरह दिए जा रहे हैं। तो अगर आपको इसका चाहिए तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे कि मैं वहाँ पर अपलोड कर दूंगी, तो वहाँ पर से आप डाउनलोड करके रिवीजन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, गोमतेश्वर बाहुबली की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त है? यहाँ पर पूछा गया गोमतेश्वर बाहुबली की प्रतिमा जो है वो कहाँ से प्राप्त है और इसका निर्माण किसने करवाया। तो सबसे पहले देखेंगे कि कहाँ से प्राप्त है, तो आपको याद रखना श्रवण बेलगोला, ठीक है, श्रवण बेलगोला आपको याद रखना है।
अब ये श्रवण बेलगोला पड़ता कहाँ है? तो ये कहाँ पड़ेगा? मैसूर में पड़ेगा। मैसूर कहाँ पड़ता है? तो कर्नाटक राज्य में पड़ता है, ठीक है। एक एक चीज़ आप लोग आराम आराम से समझिए, याद भी आपको करना होता है, ठीक है। इसका निर्माण किसने करवाया? तो आपको बिल्कुल याद रखना है, चामुंडा राय को याद रखना है, ठीक है। चामुंडा चामुंड राय को आपको याद रखना है। इसका निर्माण काल किसने करवाया था? चामुंड राय ने करवाया था। कहाँ पर है? श्रवण बेलगोला में है। श्रवण बेलगोला कहाँ है? मैसूर में। मैसूर कहाँ है? कर्नाटका में, ठीक है। बात क्लियर हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है गोमतेश्वर बाहुबली मूर्ति की ऊंचाई। अब ठीक है, यहाँ पर पूछा गया था कहाँ है और किसने निर्माण करवाया। अब पूछा गया है इसकी ऊंचाई कितनी है, ठीक है। तो ऊंचाई की अगर हम बात करें और पूछा गया है किस वंश की है, तो दो क्वेश्चन निकले यहाँ पर, एक क्वेश्चन ये निकला, एक क्वेश्चन ये निकला, दो क्वेश्चन निकल के आए। तो इसी तरीके से एक एक क्वेश्चन में आपको दो दो तीन तीन क्वेश्चन यहाँ पर निकल के आएंगे। ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 57 फीट इसकी ऊंचाई है। अभी हम लोग देखिए वन लाइन क्वेश्चंस कर रहे हैं, फिर बाद में हम लोग जितनी भी मूर्तियां हैं, जितने भी मंदिर हैं, उसका अलग अलग डिटेल वीडियोस हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। चीज़ें देखिए कोर्स बहुत ज़्यादा होता है तो इसलिए वन बाय वन धीरे धीरे करके चीज़ें हम लोग यहाँ पर करते रहेंगे। आपके ऑब्जेक्टिव क्लासेस भी चलेंगी और आपके क्या कहते हैं डिटेल क्लासेस भी चलेंगी और आपके वन लाइनर क्लासेस भी चलेंगी। यहाँ पर सौ वन लाइनर क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, लेकिन यहाँ पर ये पहला पार्ट है। पहला पार्ट में हम लोग सोलह क्वेश्चंस करेंगे। सारे ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप चीज़ों को ज़रूर समझिएगा, ठीक है। तो फिफ्टी सेवन फीट इसकी क्या हो जाएगी? ऊंचाई हो जाएगी। अगर वंश की बात करें तो चोल वंश आपको याद रखना है, चोल वंश यहाँ पर आपको याद रखना है। बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है दक्षिण भारत के समस्त मंदिरों में। अब यहाँ पर बात हो रही है दक्षिण भारत की बात हो रही है कि दक्षिण भारत में जितने भी मंदिर हैं उसमें सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर कौन सा है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा भी गया था, आया भी था, तो आपको मैंने बताया था कौन सा मंदिर बताया था, बृहदेश्वर मंदिर। क्या बताया था मैंने? बृहदेश्वर मंदिर बताया था, जो दक्षिण भारत का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर है, ठीक है। सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा मंदिर है, जिसको एक और नाम से बुलाया जाता है राज राजेश्वर मंदिर, ठीक है। राज राजेश्वर मंदिर इसको इसलिए बुलाया जाता है क्योंकि राज राजा प्रथम ने ही इसका निर्माण करवाया था, ठीक है। राज राजा प्रथम ने ही इसका निर्माण करवाया था, इसीलिए इसको राज राजेश्वर मंदिर भी कहते हैं। फिर पूछा गया इसकी माप क्या है। माप की अगर बात करें तो आपको 500 इंटू दो सौ पचास याद रखना है, 250 फीट आपको यहाँ पर याद रखना है। फिर पूछा गया किससे बना हुआ है, तो आपको बिल्कुल याद रखना है ग्रेनाइट से बना हुआ है, ग्रेनाइट पत्थर से ये बना हुआ है, ठीक है। किससे बना हुआ है? ग्रेनाइट पत्थर से यहाँ पर आपको याद रखना है दक्षिण भारत के यानी कि बृहदेश्वर मंदिर के बारे में। बृहदेश्वर मंदिर को क्या कहते हैं? राजा राजेश्वर मंदिर कहते हैं। किससे बना हुआ है? तो ग्रेनाइट पत्थर से बना हुआ है, ठीक है। और यह कहाँ पर है? तो तंजौर में है, ठीक है, तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है मार्तंड का सूर्य मंदिर कहाँ है? ठीक है, मार्तंड का सूर्य मंदिर कहाँ है?
ये किस वंश के शासक ने बनवाया, ठीक है, वंश पूछा गया है, और इसे क्या कहते हैं। सबसे पहले पूछा गया कहाँ है, किस वंश में बनवाया गया और ये क्या कहते हैं। तो तीन क्वेश्चन निकल के आए। तो इसी तरीके से हम लोग बहुत अच्छे से यहाँ पर चीज़ों को करेंगे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले सूर्य, सूर्य देवता किसे कहते हैं, यानी कि भगवान शिव के ही अवतार आपके सूर्य हैं, यानी कि भगवान शिव को ही कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये मार्तंड का सूर्य मंदिर यानी कि मार्तंड जगह कहाँ पड़ती है, तो ये कश्मीर में पड़ती है। कहाँ पड़ती है, तो ये कश्मीर में ही पड़ता है, ठीक है। सूर्य मंदिर यानी कि सूर्य मंदिर अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मतलब अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मंदिर हैं, लेकिन क्वेश्चन आपका ये पूछा गया मार्तंड का सूर्य मंदिर कहाँ है, तो मार्तंड आपका कहाँ पड़ता है, कश्मीर में पड़ता है। फिर पूछा गया किस वंश के शासक ने बनवाया, तो बिल्कुल आपको याद रखना कारकोट वंश, ठीक है, कारकोट वंश को आपको याद रखना है। फिर पूछा गया इसे कहते क्या है, तो इसको कहते हैं पूर्व का दैत्य, ठीक है, यानी कि पूर्व में है कश्मीर, जाहिर सी बात है आपके पूर्व में है, तो पूर्व का दैत्य के नाम से अगर पूछा जाए पूर्व का दैत्य किस मंदिर को कहते हैं, तो मार्तंड सूर्य मंदिर को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है हाथी दांत की मूर्तियों के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है, यानी कि हाथी दांत से जो मूर्तियां बनती हैं वो कहाँ की फेमस है, तो बिल्कुल आपको कश्मीर को याद रखना है, बिल्कुल आपको किसको याद रखना है, कश्मीर को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है मुढ़ेरा का सूर्य मंदिर। अब देखिए यहाँ पर मुढ़ेरा का सूर्य मंदिर पूछा गया था, इससे पहले इससे पहले मार्तंड का सूर्य मंदिर था, अब पूछा गया है मुढ़ेरा का सूर्य मंदिर कहाँ है तथा किस शैली में बना हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल आपको मुढ़ेरा का सूर्य मंदिर आपको याद रखना है। अगर आपसे ज़िला पूछे, अगर ऑप्शन में ज़िले के बेस पे आए तो आपको मेहसाणा याद रखना है, मेहसाणा ज़िला हो जाएगा। अगर आपसे पूछे राज्य पूछे तो राज्य आपको याद रखना गुजरात। ये आपका मुढ़ेरा कहाँ पड़ेगा, गुजरात पड़ेगा। मुढ़ेरा क्या है, जगह का ही नाम है, ठीक है, गुजरात पड़ेगा, ठीक है। अगर पूछा जाए किस वंश, यहाँ पर पूछा गया है किस वंश, तो आपको सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम ने बनवाया था। सोलंकी वंश के राजा, सोलंकी वंश के राजा भीम, ठीक है, भीमदेव, भीमदेव प्रथम ने इसको बनवाया था। किसको, मुढ़ेरा का सूर्य मंदिर की बात यहाँ पर हो रही है। बात क्लियर हो गई। तो मेहसाणा में है, राज्य पूछे तो गुजरात बताना है। किसने बनवाया था, तो भीमदेव प्रथम ने बनवाया था। ये किस वंश के थे, तो सोलंकी वंश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा सोमनाथ मंदिर कहाँ है और ये किस देवता को समर्पित है, ठीक है। तो बिल्कुल आपका सोमनाथ का सूर्य मंदिर, तो जाहिर से किसको समर्पित हो जाएगा, ये सूर्य देवता को। सूर्य देवता मीन्स आपका शिव, ठीक है, शिव जी को आपको याद रखना है, ठीक है, इन्हीं के मतलब अवतार कहलाते हैं, इन्हीं का नाम है। तो बिल्कुल ये आपका, हाँ ये है कहाँ पर, सोमनाथ का सूर्य मंदिर कहाँ पर है, तो आपको याद रखना गुजरात, ठीक है। सोमनाथ का सूर्य मंदिर कहाँ पर हो जाएगा, ये भी आपका क्या हो जाएगा, गुजरात में हो जाएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें यहाँ पर याद रखना है। मोढेरा का सूर्य मंदिर भी आपका कहाँ हो जाएगा? गुजरात में। उसके अलावा सोमनाथ का सूर्य मंदिर कहाँ हो जाएगा? तो ये भी गुजरात में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है सोमनाथ मंदिर पर, अब आपको पता है सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था, तो कब आक्रमण किया था? मुहम, क्या कहते हैं, महमूद गजनवी ने सो, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। पूछा गया है कब किया था, तो 1025, ठीक है, 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पे महमूद गजनवी में महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था और यहाँ से सारी संपत्ति लूट करके ले गया था। ठीक है, तो 125 आपको आंसर बिल्कुल यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, सारे आपके मंदिर और मूर्ति से रिलेटेड क्वेश्चन हैं, आपके स्थापत्य कला बहुत अच्छे से पूछी जाती है, तो आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल से आपको रट डालने हैं। सोमनाथ मंदिर का आखिरी बार जीर्णोद्धार, अब देखिए कई बार इस पर नष्ट वगैरह हुआ, तो उसका लास्ट टाइम में जीर्णोद्धार यानी कि लास्ट टाइम में निर्माण किसने करवाया, ठीक है, कि कब करवाया और किसने करवाया, कब करवाया पूछा गया और किसने कराया ये आपसे पूछा गया है। तो सबसे पहले आपको याद रखना 1950 में लास्ट टाइम की बात हो रही है यहाँ पर, लास्ट टाइम निर्माण किसने करवाया था, तो 1950 में इसका लास्ट टाइम निर्माण हुआ और किसने करवाया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया था। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई की प्रतिमा भी बनी है, आपको पता ही है कहाँ बनी है, गुजरात में बनाई गई है, सबसे ऊंची प्रतिमा है विश्व की। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कराया था, जिनको क्या है लौह पुरुष के नाम से जानते हैं, इनको किस नाम से जानते हैं, लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपसे पूछा जाए लौह पुरुष, भारत के लौह पुरुष के रूप में, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगर लौह लेडी यानी कि आपसे महिला के बारे में पूछा जाए तो आपको इंदिरा गांधी को याद रखना है। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आप समझ लीजिए। सास बहू मंदिर कहाँ है तथा इसका निर्माण किसने करवाया, ठीक है, सास बहू मंदिर कहाँ पर है, इसका निर्माण किसने करवाया, ये आपको बताना है। तो बिल्कुल आपको सास बहू मंदिर के लिए आपको याद रखना है ग्वालियर। ठीक है, तो ग्वालियर। अब ग्वालियर कहाँ पड़ता है, ग्वालियर कहाँ पड़ता है, तो ये आपका पड़ता है एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, अब पूछा गया इसका निर्माण किसने करवाया, तो कच्छप घात शासक महिपाल। ठीक है, कच्छप घात शासक, ठीक है, महिपाल, ये आपको याद रखना है। सारा ही आपको पीडीएफ के फॉर्म में, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मुझे बताइएगा, सारा ही आपको पीडीएफ के फॉर्म में अच्छे से वहां पर मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है तैली का मंदिर कहाँ है, तैली, तैली का मंदिर कहाँ है, तो ये भी आपका कहाँ पड़ेगा, ग्वालियर में ही पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा, ये भी आपका ग्वालियर में पड़ेगा। और ग्वालियर आपका, अब देखिए ऑप्शन में आपका ग्वालियर दिया हो तो ग्वालियर लगाइएगा, और अगर आपका सारे राज्य दिए हो तो आप राज्य लगाइएगा। ठीक है, मतलब कहने का मेरा सेंस ये है, अगर ग्वालियर भी दिया हो और राज्य भी दिया हो तो आपको ये वाला लगाना है। ठीक है, क्योंकि एमपी के अंदर ही आपका ग्वालियर पड़ता है। ठीक है, तो आप ग्वालियर जगह हो जाएगी और आप राज्य कौन सा हो जाएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा। तो दोनों ही आपको चीज़ें याद रखनी, मध्य प्रदेश में कहाँ, ग्वालियर में पड़ता है तैली का मंदिर। ठीक है, उसी के अलावा सास बहू जो मंदिर है वो भी आपको कहाँ पड़ेगा, ग्वालियर में ही पड़ेगा। ग्वालियर पड़ता कहाँ, तो ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होए सलेश्वर मंदिर कहाँ है? होयसलेश्वर यानी कि होयसेल मंदिर कहाँ है, ये भी पूछा जाता है, होयसेल भी कह देते हैं। तो होयसलेश्वर मंदिर कहाँ है? तो बिल्कुल आपको याद रखना है ये कहाँ पर है, कर्नाटका में है। लेकिन कर्नाटका में कहाँ है तो आपको याद रखना है हेलेबिडू, ठीक है, हेलेबिडू आपको याद रखना है। बहुत अच्छे सारे क्वेश्चंस हैं, सारे ही क्वेश्चंस आपको याद करने हैं। मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके क्वेश्चंस हैं, ठीक है। पॉज कर करके वीडियो को आप लोग जो है आंसर दे सकते हैं। तो हेलेबिडू जो है हेलेबिडू में है, यानी कि होयसेल, हेलेबिडू, हेसेल, होयलेबिडू याद रखना है। कहाँ पर पड़ता है? ये कर्नाटका में पड़ता है। अब जाहिर सी बात ये, ये किस जो है देवता को समर्पित है, ये किस देवता को समर्पित है? तो ये भी आपका जो है शिव जी को समर्पित है, शिव जी को समर्पित है, ठीक है। तो सारा अच्छे से आपको हर चीज़ यहाँ पर याद करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हजारा राम मंदिर कहाँ है तथा किसने निर्माण करवाया? ठीक है, हजारा राम मंदिर जो है वो कहाँ पड़ेगा, किसने निर्माण कराया, ठीक है, किस देवता को समर्पित है, ये भी आपको बताना है। तो बिल्कुल ये कहाँ पड़ेगा? हम्पी में। हजारा कहाँ पड़ेगा? हम्पी, हा से हजारा, हा से हम्पी। हम्पी आपका कहाँ पड़ता है? तो कर्नाटका में पड़ेगा, ठीक है, कर्नाटक आपको याद रखना है। फिर आपको याद रखना है, मैंने कहा कि इसका निर्माण किसने कराया था, पूछा गया निर्माण किसने कराया था, तो आपको याद रखना है कृष्णदेव को। किसको याद रखना है? कृष्णदेव राय को याद रखना है, ठीक है। पूछा जाए किस भगवान को समर्पित है, किस देवता को समर्पित है, तो भगवान विष्णु को समर्पित है, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है, ये क्या है, भगवान विष्णु को समर्पित है। कहाँ है? हम्पी में है। हम्पी कहाँ पड़ता है? कर्नाटक, कर्नाटक में पड़ता है। किस मतलब किसने इसका निर्माण कराया? तो देवराय, देवराय, कृष्ण देवराय ने इसका निर्माण करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सबसे प्राचीन प्रतिमा अजातशत्रु, ठीक है। जब मैंने आपको आ, क्या कहते हैं मौर्यकालीन स्थापत्य कला पढ़ाई थी, उसमें पहले पार्ट में मैंने आपको अजातशत्रु के बारे में पढ़ाया था। सबसे प्राचीन प्रतिमा अजातशत्रु परखम यक्ष कहाँ से प्राप्त है? तो परखम आपका क्या है, गांव का नाम है। तो ये, ये परखम गांव कहाँ से पड़, कहाँ पड़ेगा? तो ये आपको पड़ेगा मथुरा, ठीक है, याद करना। अगर आपसे पूछा जाए सबसे प्राचीन प्रतिमा जो अजातशत्रु की है, ठीक है, यानी कि परखम यक्ष जिसे कह सकते हैं हम, तो ये कहाँ से मतलब मिली है? तो मथुरा के परखम गांव से मिली। मथुरा के परखम, परखम जगह का भी नाम है और परखम प्रतिमा का भी नाम है, ठीक है। तो परखम मतलब जगह की वजह से ही इसका नाम पड़ा है, तो परखम गांव से मिली है, ठीक है। फिर पूछा गया ये कहाँ पर संग्रहित है, तो मथुरा से जितनी भी चीज़ें ज़्यादातर मिली हैं वो सारी ही ज़्यादातर कहाँ संग्रहित है, मथुरा संग्रहालय में ही संग्रहित हैं। ये भी आपको याद रखना है। मथुरा से जितनी भी चीज़ें ज़्यादातर मिली हैं वो ज़्यादातर, मैं कह रही हूँ ज़्यादातर वो क्या है, मथुरा संग्रहालय में ही संग्रहित हैं, ठीक है, मथुरा म्यूजियम में ही संग्रहित हैं, ठीक है। संग्रहालय, क्या मैं लिख रही हूँ, एक मिनट, ठीक है, तो संग्रहालय में संग्रहित है, मथुरा संग्रहालय में संग्रहित है क्या? अजातशत्रु की प्रतिमा जो मथुरा से मिली है। ठीक है, मथुरा से कहाँ, मथुरा में कहाँ मिली है? तो परखम गांव से मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा परखम यक्ष, यानी कि यही वाली जो इसी की बात चल रही है, अजातशत्रु की बात चल रही है, तो परखम यक्ष जो मथुरा में जो मथुरा से जो मिली है कि ऊंचाई कितनी है। अब इसको बताना है, इस जो है जो प्रतिमा मिली इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी, 9 फीट इसकी ऊंचाई है। ठीक है, तो आज हम लोगों ने 16 क्वेश्चंस किए हैं, 16 क्वेश्चन से लगभग आपके 32 लगभग क्वेश्चन ज़रूर बने होंगे। ठीक है, तो आज का सेशन आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके से आगे भी हम लोग वन लाइनर क्वेश्चंस करते रहेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करते रहेंगे, डिटेल क्वेश्चंस करते रहेंगे। तो आपको इसी तरीके से अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हाँ, बहुत लोगों का मतलब कमेंट आ रहा है कि लाइव क्लास आप लोग नहीं, ये हालांकि ये तो अपलोडेड क्लास होगी, बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा है कि मैं लाइव क्लास लाइव क्लास नहीं ले पा रहे हैं, तो पता नहीं क्या दिक्कत है कि यूट्यूब वाले नोटिफिकेशन नहीं भेजते हैं। तो आप लोग जब सब्सक्राइब किया करिए तो लास्ट में बेल आइकॉन जो होता है उसको भी पुश कर लिया करिए, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाता है। ठीक है, इसके अलावा आप Telegram channel में ज्वाइन कर सकते हैं, तो वहां पर भी मैं लिंक भेज देती हूँ, तो वहां पर से भी आपको मतलब पता चल जाएगा। आप लोग काफ़ी मतलब कमेंट आपके आए हैं, मेल भी आपका आया है कि आपके लाइव क्लास में अटेंड नहीं कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ, और क्या आपने मुझे ब्लॉक कर दिया। तो मैंने आ, कुछ लोगों को तो खैर ब्लॉक किया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आ, मैंने यूट्यूब में सर्च किया, देखा तो उसमें दस परसेंट लोगों, दस या बीस परसेंट के पास ही नोटिफिकेशन पहुंच रहा है, क्या रीज़न है मुझे नहीं पता। ठीक है, चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आगे हम लोग इसी तरीके से वीडियो क्लासेस लेते रहेंगे। तो सभी को जय हिंद, जय भारत।